हेलो दोस्तों, मेरा नाम है rakhee panwar और आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे कि paan ka podha घर में लगाना चाहिए या नहीं लगाना चाहिए। पान के पत्ते की एक बेल होती है और कई लोगों की इच्छा होती है कि हम इसको घर में लगा लें। इसको घर में लगाना शुभ होता है या अशुभ होता है, आज की इस वीडियो में हम यही जानेंगे। पान के पत्ते का इस्तेमाल पूजा के लिए किया जाता है और प्राचीन काल से ही किया जाता है। और भगवान को जब हम भोग लगाते हैं तो पान के पत्ते के ऊपर रख कर ही हम भगवान को भोग लगाते हैं, जैसे मिश्री का हो गया या फिर शहद का हो गया, इस तरह से भोग लगाया जाता है। पान का पत्ता बहुत सारी बीमारियों के लिए भी फ़ायदेमंद होता है। अगर आप डेली पान के पत्ते का सेवन करते हैं तो आपको बहुत सारी बीमारियों से भी बचाव रहता है। पान के पौधे को आप कटिंग से भी लगा सकते हैं और इसको कम पानी की ज़रूरत होती है। आप इसको इंडोर और आउटडोर दोनों जगह रख सकते हैं। पूरा साल ये हरा भरा बना रहता है। वास्तुशास्त्र के हिसाब से देख लो या फिर हेल्थ के हिसाब से देख लो, paan ka podha बहुत अच्छा होता है। चलिए अब बात कर लेते हैं कि इसको आप अपने घर में लगा सकते हैं या नहीं लगा सकते हैं। तो बिल्कुल लगा सकते हैं। आप इसको घर में इंडोर, आउटडोर या बालकनी में लगा सकते हैं और इसको ज़्यादा धूप में नहीं रखना है। अगर आप ज़्यादा धूप में रखेंगे तो ये पौधा सूखने लगेगा। इसको आपने छाया वाली जगह पर लगाना है तो ये आपका पौधा बहुत अच्छी तरह से चलेगा। अगर आप इस पौधे को पश्चिम उत्तर दिशा में लगाते हैं, अगर आपके घर में तनाव चला हुआ है तो वो भी ख़त्म होता है और परिवार के लोगों के बीच में प्रेम बढ़ने लगता है। वास्तुशास्त्र के हिसाब से या फिर हेल्थ के हिसाब से आप पान के पौधे को अपने घर में ज़रूर लगा सकते हैं। तो आज ही पान के पौधे को अपने घर पर लेकर आएँ और लगाएं। आज की वीडियो में बस इतना ही। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक कर लेना, चैनल पर पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब कर लेना। आगे भी ऐसी ही वीडियो देखने के लिए बेल आइकन को ऑन कर लेना। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।